नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। महाशिवरात्रि को अब सिर्फ एक दिन बचा है, यानी कल से 4 मार्च से महाशिवरात्रि की शुरुआत होने वाली है। हम आपको बताएंगे कि महाशिवरात्रि 2019 पर चार प्रहर की पूजा करके कैसे आप अपने ज़िंदगी में सुख ला सकते हैं। हम आपको ये भी बताएंगे कि पूजा का सही समय और तिथि क्या है। तो हमारे साथ बने रहिए, हम आपको बताएंगे कि चार प्रहर का क्या समय है और पूजा की क्या तिथि है, किस समय चतुर्दशी तिथि की शुरुआत होगी। तो सबसे पहले हम चलते हैं कि महाशिवरात्रि किस दिन मनाए मनाते हैं। देखिए, महाशिवरात्रि कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को मनाते हैं। तो 2019 में चतुर्दशी तिथि की शुरुआत होती है 4 मार्च 2019 चार बज के अट्ठावन मिनट पर, यानी 4:58 पीएम पर चतुर्दशी तिथि की शुरुआत होगी। चतुर्दशी तिथि की जो अंत है वो 5 मार्च को सात बज के सैंतीस मिनट पीएम यानी इवनिंग के समय, रात्रि के समय होगा। इसके साथ साथ जो महाशिवरात्रि की चार प्रहर की पूजा है, अगर आप ये चार प्रहर की पूजा कर लेते हैं तो निश्चित रूप से आपके ज़िंदगी में हर सुख मिलेगा। तो पहले हम चर्चा करते हैं कि महाशिवरात्रि का प्रथम पहर क्या है। देखिए, महाशिवरात्रि का प्रथम पहर जो पूजा का समय है वो शाम के समय में छः बज के ग्यारह मिनट से लेकर के रात में नौ बज के पंद्रह मिनट तक है, रात्रि के समय में। ये चार मार्च को पड़ेगा। महाशिवरात्रि का दूसरा प्रहर पूजा का समय ये नौ बज के पंद्रह मिनट से लेकर के रात में बारह बज के अठारह मिनट तक होगा। ये भी चार मार्च को ही पड़ेगा रात्रि के समय। महाशिवरात्रि का जो तीसरा पहर है, तीसरा पहर पूजा का समय वो रात में बारह बज के अठारह मिनट से लेकर के सुबह में तीन बज के बाईस मिनट तक, और ये पाँच मार्च को पड़ेगा। महाशिवरात्रि का जो चौथा पहर है पूजा का समय वो तीन बज के बाईस मिनट से लेकर के सुबह छः बज के छब्बीस मिनट तक, जो पाँच मार्च को पड़ेगा। तो मैंने आपको बताया कि महाशिवरात्रि की पूजा कृष्ण पक्ष के चतुर्दशी तिथि को मनाते हैं और चतुर चतुर्दशी तिथि की शुरुआत होती है चार मार्च को चार बज के अट्ठावन मिनट पर और इसका अंत होगा पाँच मार्च को सात बज के सैंतीस मिनट इवनिंग में। अब हम आपको बताते हैं कि महाशिवरात्रि के हर पहर की पूजा आप कैसे करें। तो सबसे पहले हम चर्चा चर्चा करते हैं कि महाशिवरात्रि की जो प्रथम प्रहर में आपको क्या करना है। देखिए, महाशिवरात्रि के प्रथम प्रहर में संकल्प करके शिव को दूध से स्नान कराते हुए ओम ह्रीं ईशाय नाय नमः का जाप करना चाहिए। तो आपको क्या करना है कि प्रथम प्रहर में, जिसका समय मैंने आपको पहले बता चुका हूं, आपको करना क्या है कि महाशिवरात्रि पर शिवलिंग पर दूध अर्पित करें। दूध से स्नान कराने के बाद आपको जो मंत्र है, मंत्र है ओम ह्रीं ईशानाय नमः, इसका जप करना है कम से कम एक सौ आठ बार।
इसके बाद द्वितीय पहर में शिवलिंग पर आपको दही अर्पित करना है। उसके बाद जो मंत्र है ओम ह्रीं अघोराय नमः, इसका कम से कम 108 बार जप करना है। तो द्वितीय पहर में आपको दही से स्नान कराने के बाद शिवलिंग का ओम ह्रीं अघोराय नमः का जप कम से कम 108 बार करना है। तो मैंने आपको बताया कि प्रथम पहर और द्वितीय पहर में भगवान शिव की पूजा पूजा आपको कैसे करनी है। अब हमको बताते हैं कि तृतीय पहर और चतुर्थ पहर में भगवान शिव की पूजा कैसे करें। तृतीय प्रहर में भगवान शिव को घी अर्पित करें, शिवलिंग पर आपको घी अर्पित करना है। इसके बाद ओम ह्रीं वाम देवाय नमः, ओम ह्रीं वाम देवाय नमः, इस मंत्र का कम से कम 108 बार जप करना है। इसके बाद जो चतुर्थ और अंतिम पहर है, इसमें भगवान शिव पर, शिवलिंग पर आपको मधु अर्पित करना है। और इसके बाद जो मंत्र है ओम ह्रीं सद्यो जाताय नमः, ओम ह्रीं सद्यो जाताय नमः, इस मंत्र का कम से कम 108 बार जप करना है। तो मैंने आपको बताया कि महाशिवरात्रि का शुरुआत जो तिथि है वो चतुर्दशी तिथि को मनाई जाती है और इसकी शुरुआत कब होगी, 4 मार्च को। इसके साथ साथ मैंने आपको बताया कि जो चार प्रहर की पूजा है उसका क्या समय है और चार प्रहर में आप किस तरह से भगवान शिव की पूजा करेंगे। अगर आप चार प्रहर में भगवान शिव की पूजा कर लेते हैं 2019 के इस महाशिवरात्रि पर, तो निश्चित रूप से आपकी ज़िंदगी में हर सुख मिलेगा। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, ताकि कल वो महाशिवरात्रि के अच्छे समय में जो इसका शुभ पहर है उसमें पूजा करके, चार प्रहर का पूजा करके वो भी अपनी ज़िंदगी को सुखी बना सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।